A horse and a stag, horse का मतलब घोड़ा, स्टेज का मतलब होता है हिरन, ठीक है। वैसे डियर का मतलब हिरन होता है और स्टेज का मतलब भी हिरन ही होता है, ठीक है। यानी कि एक घोड़ा और एक हिरन, ओके, एक घोड़ा और एक हिरन। Once a wild horse, wild का मतलब होता है जंगली, ठीक है, यानी कि एक बार एक जंगली घोड़ा वाइल्ड ग्रेजिंग चरने के दौरान या फिर चरते हुए ऑन ग्रास लैंड, ग्रास का मतलब घास, लैंड का मतलब है भूमि, ठीक है, यानी कि घास भूमि या फिर घास के मैदान कह सकते हैं, ठीक है। यानी कि एक बार एक जंगली घोड़ा वाइल्ड ग्रेजिंग ऑन ग्रास लैंड, घास के मैदान पर वाइल्ड ग्रेजिंग चरने के दौरान वाज इंजॉइंग आनंद ले रहा था, इंजॉय का मतलब होता है आनंद लेना, सो सो वाज इंजॉइंग आनंद ले रहा था, इट्स फूड अपने भोजन का, एंड इट्स फ्रीडम और अपने आज़ादी का। फ्रीडम का मतलब क्या होता है? आज़ादी। ऐसे समझ में फिर से मैं एक बार समझा रहा हूँ। एक बार एक जंगली घोड़ा वाइल ग्रेजिंग ऑन ग्रासलैंड घास के मैदान पर चरने के दौरान इन आनंद ले रहा था अपने भोजन और अपने आज़ादी का, ठीक है। आफ्टर सम टाइम थोड़ी देर के बाद या फिर कुछ समय के बाद, इट सॉ इसने देखा, यानी कि घोड़े ने देखा, ए स्टेज एक हिरन को कमिंग आते हुए एंड निबलिंग चरते हुए ऑन द सेम ग्रासलैंड उसी घास के मैदान पे, ठीक है। यानी कि इसने एक हिरन को देखा आते हुए और चरते हुए ऑन द सेम ग्रासलैंड उसी घास के मैदान पर। देयर वाज सफिशिएंट ग्रास, देखिए देयर का मतलब वैसे तो वहाँ होता है लेकिन देयर यहाँ पे सब्जेक्ट के रूप में आया है इसलिए यहाँ पे देयर का कोई मतलब नहीं होगा, ठीक है। So there was sufficient grass, sufficient का मतलब है पर्याप्त, काफ़ी, ठीक है। देयर वाज सफिशिएंट ग्रास पर्याप्त घास थे, काफ़ी घास थे, फॉर बोथ दोनों के लिए, ऑफ देम उन, ठीक है, देखिए उन दोनों के लिए पर्याप्त घास थे, बट परंतु हर्स डिडंट वांट परंतु घोड़ा डिडंट वांट नहीं चाहता था, टू शेयर साझा करना घास को, and thought of a plan और एक योजना सोचें, ठीक है, थॉट ऑफ ए प्लान और एक योजना सोचें, टू गेट रिड छुटकारा पाने के लिए, ऑफ द स्टेज हिरन से, ठीक है, देखिए हिरन से टू गेट रिड छुटकारा पाने के लिए थॉट ऑफ ए प्लान एक योजना सोचें। किसने सोचा था? तो घोड़े ने। इट सॉ ए मैन इसने एक आदमी को देखा पासिंग बाई गुजरते हुए, ठीक है, इसने एक आदमी को गुजरते हुए देखा, टोल्ड हिम उससे बताया, इट्स प्लान अपनी योजना, ठीक है, उससे अपनी योजना बताई, एंड आस्क्ड हिज हेल्प, ठीक है, और उससे मदद मांगी, ठीक है, उससे मदद मांगी, हेल्प मांगी, टू किल द स्टेज हिरन को मारने के लिए। द मैन एग्रीड आदमी सहमत हो गया, बट सैड परंतु कहा, डैट के, ठीक है, आदमी सहमत हो गया परंतु कहा कि टू फुलफिल द प्लान, ठीक है, योजना को पूरा करने के लिए, he would have to mount the horse उसे घोड़े पर चढ़ना होगा, ही वुड हैव टू माउंट उसे चढ़ना होगा घोड़े पर, in order to chase the stag, ठीक है, चेस का मतलब होता है पीछा करना, स्टेज यानी कि हिरन, ठीक है, यानी कि हिरन को पीछा करने के लिए he would have to mount the horse उसे घोड़े पर चढ़ना होगा। द हॉर्स एग्रीड घोड़ा सहमत हो गया, एंड वेरी सुन और बहुत जल्द द मैन किल्ड आदमी मार डाला द स्टेज हिरन को, ठीक है, यानी कि घोड़ा जो है सहमत हो गया और जल्द ही आदमी किल्ड द स्टेज हिरन को मार डाला, आदमी जो है हिरन को मार डाला। द हॉर्स नाउ घोड़ा अब वेटेड इंतजार करने लगा फॉर द मैन आदमी के लिए टू गेट ऑफ उतरने के लिए, ठीक है, देखिए घोड़ा अब इंतजार करने लगा for the man get off आदमी को उतरने के लिए, बट द मैन रिफ्यूज, परंतु आदमी जो है रिफ्यूज कर दिया, मना कर दिया। ओके, यानी कि घोड़ा आप इंतजार करने लगा आदमी को उतरने के लिए, परंतु आदमी ने क्या किया, रिफ्यूज कर दिया, मना कर दिया। द हर्स गोट मैड, घोड़ा पागल हो गया, विथ रेग, क्रोध से, ठीक है, घोड़ा क्रोध से पागल हो गया। एंड बिगन, और शुरू कर दिया, टू किक, लात मारना, एंड फीलिंग, और घुस्सा मारना, ठीक है, किक का मतलब लात मारना होता है, फीलिंग का मतलब गुस्सा मारना। ओके, नहीं कि घोड़ा पागल हो गया क्रोध से और जो है लात मारना और गुस्सा मारना शुरू कर दिया। But all it got was a good whipping, ठीक है, विपिंग का मतलब है मार पड़ना। ओके, परंतु केवल उसे अच्छी मार पड़ी। एट लास्ट, अंत में, इट हैड नो, इसके पास नहीं थे, अदर अल्टरनेटिव, अन्य विकल्प, ठीक है, अल्टरनेटिव का मतलब होता है विकल्प। ओके, यानी कि अंत में आखिरकार इसके पास कोई अन्य विकल्प नहीं थे, बट टू सबमिट इटसेल्फ, खुद को अधीन करना, टू द मैन, आदमी के, ठीक है, यानी कि खुद को आदमी के अधीन करने के अलावा इसके पास कोई अन्य विकल्प नहीं थे। एंड वर्क फॉर, फॉर हिम, उसके लिए काम करना, ऑन हिज फार्म, उसके खेत में, ठीक है, फार्म का मतलब क्या होता है, खेत। फिर से मैं समझा रहा हूँ इसका मीनिंग, यानी कि उसके खेत में उसके लिए, और इसमें उसके खेत में उसके लिए काम करने के अलावा, ठीक है, और आदमी के अधीन जो है खुद को करने, खुद को करने के अलावा it had no other alternative, इसके पास कोई अन्य विकल्प नहीं था। सो गाइस, इस शॉर्ट english story का इंग्लिश टू हिंदी ट्रांसलेशन यहीं पे समाप्त होती है। मैं आशा करता हूँ कि आपको बहुत ज़्यादा पसंद आए होंगे। आपको स्टोरी कैसे लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा, क्योंकि आपकी हर एक कमेंट मुझे प्रेरित करती है इस तरीके से स्टोरी को लेकर उपस्थित होने के लिए। और मिलते हैं इसी किसी शानदार स्टोरी के साथ, तब तक रखिए अपना ख्याल, बहुत सारे प्यार, धन्यवाद, थैंक यू सो मच।
If you like the video, do like, comment, share and subscribe.